गाइस इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आपका Android Studio अगर फ़र्स्ट टाइप यूज कर रहे हैं और उसमें अगर कुछ इस टाइप का एरर होगस हो के आता है लाइक मैंने एक प्रोजेक्ट को यहां पर मैंने रन कराया एमुलेटर के थ्रू तो जैसे इस प्रोज है कैसे इसको रिजॉल करेंगे तो आप सिंपल सा मेथड उस एरर को कॉपी कीजिए सिंपली आपको यहां पर गूगल पेस्ट करना कोई भी अगर आपका Android Studio का एरर आता है आपको यही काम करना है यहां पर स्टैक वर्फ्लो पे बहुत सारी सॉलूशन दिये रहते हैं आप हो जाएंगे ठीक है तो यहां से जैसे ओपें करते हैं आप लिखा हुआ कि फाइल में जाना है प्रोजेक्ट ऑफ इस्ट्रक्चर में और उसके बास यहां पर कुछ सेटिंग करना है तो यहां से यह रहा इसका मेथड आप इसको इससे भी कर सकते हैं फिलाल हमें आपसे आ तो चली हम यहां से आपको सॉल्व करके दिखाते हैं तो पहले आपको जाना फाइल स्पी या प्रोजेक्ट इस्ट्रक्चर जैसे यहां पर प्रोजेट इस्ट्रक्चर में जाते हैं इसके बासे इसको कट करते हैं just click on modules और मिख्हें सबस्क्राइब आइ हो पर फ्यूचर यहां तरब बंद भी इस को हमें श्रक्त करना है यह रहें क यहां पर जो by default दिया है उसको भी select कर लेना है तो current version 31 हो सकता है कि future में कुछ और change हो जाए तो आपको यहां पर जैसे क्लिक करेंगे जो यहां पर available रहाएगा यहां पर set हो जाएगा तो इसको मैंने क्लिक किया और यहां पर click on apply and ok पर click कर देंगे कि इस kquick करेंगे इसको काट करेंगे अगया कोई हो जाने के बाद पर click on apply अगर के इस और जो लोडिंग हो जाने के बाद यहां पर क्लिक कर देंगे होने के बाद यहां पर देख सकते प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गया है तो आप यहां पर आप अगर यह method हमारा नहीं work करेगा तो हम आपको एक solution और बताएंगे तो फिलाल यहां पर हमारा प्रोसेसिन नीचे हो रहा है अब देख सकते हैं उसको तो प्रोजेक्ट हमारा बील्ड हो रहा है और उसके बाद बील्ड हो जाने के बाद फिर से हम इस प्रोजेक्ट को रन कराएंगे अपने एमुलेटर में और देखेंगे हमारा जो एमुलेटर अब यहां से वर्क कर रहा है कि नहीं तो जास्ट हैं आप हमने Android Studio को डाउनलोड किया इंस्टॉल किया और उसके बाद एमुलेटर को भी डाउनलोड और उसको हमने इंस्टॉल कर लिया इसके बाद यहां पर प्रोजेक्ट को फर्स्ट प्रोजेक्ट को रन कराएंगे क्योंकि फर्स्ट प्रोजेक्ट अगर आपका अच्छे तरीके से रन हो करेगा तो यहां पर हमारा हो चुका से नकुनाइज हो गया अब यहां पर रन का बटन hour हो गया जुकि कर देंगे तो इसक पर हमारा पर रहा है अब देख सकतين हैं कि यह भी भी एरर सो होके आ रहा है यानि कि यह जो हमारा सॉल्यूशन था वर्क नहीं किया दूसरा मेथड है आपको सिंपली स्टीके मैनेजर पर क्लिक करना है अब यहां पर आपको स्टीके टूल्स पर जाना है और आपको एक चीज ध्यां रखना सी आपको टीक कर लेना है जो भी आपक कॉमपोनेंट टीक नहीं है उसको कर लिजिए पांच आपका होना चाहिए उसकेपलाइप पड़ेजित केजिए युके पर क्लिक- कर देजिए आपका जो कमपोनेंट है यहां पर च्यार से पांसों यमी लेगा जो कि download हो जाएगा Download हो जाने के बाद आपको फिर से इस project को यहां पर synchronize करना है और run करना है तो आप देश सकते हैं successfully मेरा जो project है यहां पर run हो चुका है इस तरह से बोफ़ एजी तरीके से इसको आप solve करेंगे और run करा लेंगे थैंक यू